xmstudy में आप लोगों का फिर से स्वागत है। bihar dlrs 2023 असिस्टेंट सेटलमेंट ऑफिसर्स का आज यानी 17 अगस्त मॉर्निंग शिफ्ट में उन लोगों का एग्जाम हुआ था, उसका कुछ क्वेश्चन को एनालिसिस करने जाना और किस टाइप का क्वेश्चन पूछा गया था वो पूरा मैं आप लोगों को बताऊंगा। और जो भी स्टूडेंट असिस्टेंट सेटलमेंट ऑफिसर का एग्जाम दिए होंगे, अगर उनको ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन अगर याद होगा या मेमोरी बेस्ड अगर उनको पता होगा तो मेरे व्हाट्सअप नंबर पे थोड़ा सा मैसेज कर दीजिएगा, जिससे हो सकता है कि सेकेंड पार्ट में हम अच्छे से एनालिसिस और करवा सकें। और मैं आप लोग को एक इन्फॉर्मेशन देना चाहता हूं कि अब आप लोग को bihar dlrs का एग्ज़ाम आज ख़त्म हो जाएगा, तो इसके बाद आप लोग जो भी स्टूडेंट अगर झारखंड जेई का प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो आप लोग को 22 अगस्त से आप लोग का जो है ना रात में स्टार्ट होने वाला है और जितना भी क्वेश्चन होगा वो आप लोग को प्रीवियस ईयर क्वेश्चन होगा। तो आप लोग अपने ग्रुप में इन्फॉर्मेशन दे दीजिएगा, 22 से आप लोग को पी वाई क्यू जो है ना झारखंड जेई का स्टार्ट होने वाला है। चलिए हम लोग एनालिसिस करते हैं इसमें क्या क्या दिया गया और क्वेश्चन का पैटर्न क्या था। और मुझे पता चला कि क्वेश्चन का पैटर्न बहुत ही ईजी था और ऐसा था कि आप लोग को वन लाइनर क्वेश्चन ज़्यादा पूछा गया था और इसमें जो भी क्वेश्चन था आप लोग को फैक्ट बेस्ड क्वेश्चन था ज़्यादातर। तो चलिए देखते हैं कि कौन-कौन सा क्वेश्चन इसमें पूछा गया। और जो भी स्टूडेंट अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो सबसे पहले आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि जो भी अपडेट bihar dlrs amin और अदर जितना भी ऑल स्टेट जेई का है हर एक इन्फॉर्मेशन मेरे चैनल पे सबसे पहले आपको मिलेगा। और मेरा टेलीग्राम चैनल xmstudy पे आप वहाँ पे भी फॉलो कर लीजिएगा, क्योंकि वहाँ पे पूरा पीडीएफ आपको प्रोवाइड किया जाता है। bihar dlrs असिस्टेंट सेटलमेंट ऑफिसर का जो भी एनालिसिस क्वेश्चन है चलिए वो हम लोग स्टार्ट करते हैं। चलिए पहला क्वेश्चन देखिए इसमें क्या पूछा गया था। ऑसिलेटर जंप जो होता है ना, हाइड्रोलिक जंप पे एक ऑसिलेटर जंप होता है, तो उसका बताया था रेंज क्या होता है। याद रखना ऑसिलेटर क्या होता है, an oscillator jump can occur when क्या होगा, या जब फ्लोर नंबर आपको कितना 2.5 से अगर 4.5 के बीच में होगा फ्लोर नंबर, तब क्या होता है, कौन सा जंप होता है, तो याद रखना ऑसिलेटर जंप होता है। तो फ्लोर नंबर क्या होता है बताइए, V under root L G होता है, याद रखिएगा। और अगर फ्लोर नंबर मेरा एक हो तो उसको हम लोग क्या होता है क्रिटिकल, उसको क्या होता है हम लोग क्रिटिकल बोलते हैं। तो याद रखिए फ्लोर नंबर का वैल्यू अगर एक है तो उसको हम लोग क्रिटिकल बोलते हैं। एक क्वेश्चन था आपका यूनिट ऑफ टर्बिडिटी, मतलब टर्बिडिटी का यूनिट क्या होता है, याद रखें एन टी यू, टर्बिडिटी का यूनिट क्या होता है, एन टी यू होता है। तो कहने के बाद जितना भी क्वेश्चन आप लोगों का था फॉरवर्डेड क्वेश्चन था और वन लाइनर क्वेश्चन ज़्यादातर क्वेश्चन पूछा गया था आप लोग से। अगला क्वेश्चन क्या है देखिए रेनॉल्ड्स नंबर का, रेनॉल्ड्स नंबर का फॉर्मूला बताइए। तो या हो सकता है रेनॉल्ड्स नंबर का फॉर्मूला या तो दो तरीका से हो सकता है, या तो रेनॉल्ड्स नंबर क्या होता है initial force by viscous force होता है। एक लोग को आपसे पूछा होगा रेनॉल्ड्स नंबर क्या होता है, rho V L upon mu होता है। तो दोनों में से पता नहीं, अगर ऑप्शन तो यहाँ दिया नहीं था, लेकिन हमको खाली क्वेश्चन बोला था कि सर रेनॉल्ड्स नंबर का फॉर्मूला पूछा, तो या हो सकता है initial force by viscous force इसका होगा, या आप लोग को rho V L upon mu इसका सही आंसर हो जाएगा।
एक क्वेश्चन था कि shear force of simply supported beam, अब सिंपली सपोर्टेड बीम का शेयर फोर्स निकाल, अब वो यूडीएल था या पॉइंट लोड था अब पता नहीं, लेकिन हमको बोला कि सर जो है ना एसएसबी सिंपली सपोर्टेड बीम का शेयर फोर्स बोला था कितना होगा। अगर मान लीजिए पॉइंट लोड दिया हो तो आप लोग क्या अगर शेयर फोर्स डायग्राम हम लोग निकाल लेंगे। उसके बाद क्या है कितना मैक्सिमम शेयर फोर्स यहाँ डेवलप हो रहा है, पी बाई टू हो रहा है। अगर यूडीएल निकाल रहे हैं तो यूडीएल में भी हम लोग क्या करेंगे, शेयर फोर्स डायग्राम निकालेंगे और वहाँ से आप लोग को मैक्सिमम शेयर फोर्स कितना जनरेट हो रहा है वो आप लोग वहाँ पे टिक आउट कर दीजिएगा। इसी तरह से आप लोग यूबीएल हो गया, यूबीएल भी अगर पूछेगा तो यूबीएल का भी आप लोग बना दीजिएगा। एक क्वेश्चन आपसे पूछा था एसआई यूनिट से, तो क्या था SI unit of surface tension. ये आप लोगों को फ्लूइड का क्वेश्चन है कि SI unit of surface tension, तो याद रखें सरफेस टेंशन का एसआई यूनिट क्या होता है, न्यूटन पर मीटर। कितना होता है, न्यूटन पर मीटर होता है एसआई यूनिट। सरफेस टेंशन देखिए, the SI unit of surface tension is newton per metre और न्यूटन पर मीटर। तो ये एक क्वेश्चन आप लोग से पूछा था कि measurement of bending and binding steel. अब ये आप लोग एस्टिमेशन एंड कॉस्टिंग से क्वेश्चन था कि मेजरमेंट ऑफ बेंडिंग और बाइंडिंग को हम लोग किससे मेजरमेंट करते हैं। याद रखना बेंडिंग होता है या बाइंडिंग होता है, उसका मेजरमेंट हमेशा किस में करते हैं, क्विंटल में करते हैं। किस में करते हैं हम लोग, क्विंटल में करते हैं। एक क्वेश्चन आप लोग से था कि plinth area above ground surface. अब मान लीजिए कि ग्राउंड सरफेस के एबव कितना मतलब आप लोग को हाइट पे प्लिंथ एरिया देते हैं, तो याद रखें प्लिंथ जो देते हैं, देते हैं हम लोग ग्राउंड सरफेस की कितना, या तो आप लोग 300 से 450 एम एम, कितना 300 से 450 एम एम पे हम लोग क्या करते हैं, प्लिंथ एरिया देते हैं ग्राउंड सरफेस के एबव। चलिए अगला क्वेश्चन था क्या, एक क्वेश्चन आप दो क्वेश्चन इसमें पूछा गया था, आर्टिकल से रिलेटेड दो क्वेश्चन पूछा था, मतलब एग्जैक्ट उनको याद नहीं था, बोला सर आर्टिकल से रिलेटेड दो क्वेश्चन इसमें पूछा गया था। अब दो क्वेश्चन क्या था, जिन स्टूडेंट को अगर क्वेश्चन पता होगा कमेंट में जरूर करना कि कौन कौन सा क्वेश्चन आर्टिकल से पूछा गया था। तो ये आप लोग को है ना असिस्टेंट सेटलमेंट ऑफिसर का ये आप लोग को क्वेश्चन था। तो आर्टिकल से भी दो क्वेश्चन, हमेशा मैं आप लोगों को बोला था कि आर्टिकल से हमेशा दो क्वेश्चन पूछेगा, दो से तीन क्वेश्चन। देखिए हमेशा दो से तीन क्वेश्चन हर एक, या सिम आप लोग एस एस सी में देखो या आप लोग को ए एस ओ में देखो, या हर किसी में आप लोग को हमेशा आर्टिकल से क्वेश्चन पूछा गया था। एक क्वेश्चन था right to education high court of each state, पता नहीं एग्जैक्ट क्वेश्चन क्या था, तो इसमें हम एक बता दिए कि what is the article जो है ना twenty one A of the right of education, मतलब हम लोग को क्या है राइट टू एजुकेशन एक्ट कितना में है, तो आप लोग आर्टिकल ट्वेंटी वन ए में। ये याद रखिएगा कि एटी सिक्स कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट 2002 में क्या inserted article 21 A in the Indian constitution which state the कह रहा है कि the state shall provide free and compulsory education to all childrens of six to fourteen year in such manner as the state may by law of determine. तो हो सकता है कि आप लोग को ये बोला होगा कि क्वेश्चन में कि राइट ऑफ एजुकेशन जो है ना टू एजुकेशन का क्या आप लोग स्टेटमेंट, तो हो सकता है कि स्टेटमेंट एक दिया होगा और स्टेटमेंट में ये आंसर होगा, और या तो आपको आर्टिकल पूछा होगा तो आर्टिकल ट्वेंटी वन ए होगा इसका सही आंसर। चलिए अगला क्वेश्चन क्या था, कह रहा था कि टेन क्वेश्चन जो था ना स्टेटमेंट वाइज था, मतलब आप लोग को दस क्वेश्चन जो था स्टेटमेंट वाइज, और स्टेटमेंट वाइज क्वेश्चन आता था इरिगेशन का रहता था, इरिगेशन का रहता है, तो इरिगेशन का ज़्यादातर क्वेश्चन इसमें पूछा गया था। दस क्वेश्चन जो है ना स्टेटमेंट वाइज क्वेश्चन था, ज़्यादातर इरिगेशन से था, अदर सब्जेक्ट जैसे सॉइल हो गया, सॉइल हो गया, इसके बाद फ्लूइड से हो गया, वहाँ से भी हो सकता है कि आप लोग का स्टेटमेंट वाइज क्वेश्चन होगा। एक क्वेश्चन आपसे था बी देखिए बीएमसी में कह रहा था कि सर जीरो क्वेश्चन, अब पता नहीं अगर जिन स्टूडेंट को अगर बीएमसी का पता होगा कितना क्वेश्चन आया, लेकिन जिन जिन स्टूडेंट से ये पता चला कि बोला सर बीएमसी से एक भी क्वेश्चन इसमें नहीं पूछा गया था। फिर उसके बाद सर्वेइंग से भी क्वेश्चन था, तो बोला सर सर्वेइंग से ना आठ से दस क्वेश्चन था, आठ से दस क्वेश्चन सर्वेइंग से था। तो सर्वेइंग से आठ से दस क्वेश्चन हर एक, ये तो असिस्टेंट सेटलमेंट ऑफिसर है, उसके बाद आप लोग को अमीन था, उसमें था, ये दोनों में आप लोग को हमेशा सर्वेइंग से कितना आठ से दस क्वेश्चन पूछा गया है। चलिए अगला क्वेश्चन क्या है, एक पूछा था कोएफिशिएंट ऑफ लेटरल फ्रिक्शन। देखिए कोएफिशिएंट ऑफ लेटरल फ्रिक्शन क्या होता है, तो ये आप लोग को क्या है, हाईवे का क्वेश्चन है कि इंडियन रोड कांग्रेस के द्वारा आप लोग को जो कोएफिशिएंट ऑफ लेटरल फ्रिक्शन कितना पॉइंट वन फाइव कितना होता है, पॉइंट वन फाइव होता है कोएफिशिएंट ऑफ लेटरल फ्रिक्शन का। अब एक क्वेश्चन आप लोग को स्ट्रक्चर एनालिसिस से भी क्वेश्चन था, ये हमेशा स्ट्रक्चर एनालिसिस क्वेश्चन पूछता है, स्टेबल इंडिटर्मिनेंट, स्टेबल या आप लोग को डिटर्मिनेंट और अनस्टेबल से, मतलब स्टेबल अनस्टेबल मतलब डिटर्मिनेंट से आप लोग को हमेशा स्ट्रक्चर एनालिसिस क्वेश्चन पूछता है। और ट्रस से पूछता है हमेशा कि टाइप ऑफ ट्रस कितना है, कितना टाइप का ट्रस, ट्रस होता है, हर एक चीज़ आप लोग को ट्रस से भी अगर आप लोग स्ट्रक्चर एनालिसिस क्वेश्चन आएगा। अब हो सकता है कि सोम से भी क्वेश्चन आया होगा, तो स्टूडेंट तो मुझे नहीं पता, जिन स्टूडेंट को अगर पता होगा कि सोम से क्वेश्चन आया, जैसे सोम से हो गया, उसके बाद आप लोग को आ, स्टील से आ गया, तो ये इसमें तो स्टील का क्वेश्चन नहीं है। जिन स्टूडेंट को अगर असिस्टेंट सेटलमेंट ऑफिसर का स्टील का क्वेश्चन पता हो, सोम का क्वेश्चन पता हो, सर्वेइंग का क्वेश्चन पता हो, मुझे व्हाट्सअप कर देना। मेरा नंबर है seven zero six three seven six seven nine one nine पे। अगर कोई भी गिनी को अगर दस से बीस क्वेश्चन पता होगा, सर्वेइंग उसका तुम्हारा हो गया, स्टील हो गया, उसके साथ साथ तुम्हारा हो गया फ्लूड हो गया, उसका तुम्हारा हो गया आर सी सी हो गया, अगर उनको पता होगा तो मुझे थोड़ा सा व्हाट्सअप कर देना। इससे क्या होगा कि नेक्स्ट वीडियो में आपको अच्छे से एनालिसिस करवा देंगे और ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन का। और इसके बाद मैं आप लोगों को सोलह तारीख का जो है ना सेकंड शिफ्ट का भी एनालिसिस करवाऊंगा, जिसमें अमीन का क्वेश्चन पूछा गया था, उसमें भी अच्छा खासा क्वेश्चन मेरे पास आ गया। तो इस वीडियो के बाद आप लोग को अमीन का एनालिसिस मिल जाएगा सेकंड शिफ्ट वाला। चलिए, thank you guys for watching this video.